appu ke sath dhai saal यह एक फिल्म है जो पथेर पांचाली फिल्म के अनुभव पर आधारित है। इसे सत्यजीत राय ने लिखा है। सत्यजीत राय पथेर पांचाली फिल्म के निर्देशक भी हैं और यह पाठ उनके इस अनुभव पर आधारित है और इसमें कई बारीकियों को बताया गया है। पथेर पांचाली फिल्म को बनाने में पूरे ढाई साल लगे थे और इसमें अप्पू और दुर्गा की मुख्य भूमिका थी। अप्पू की भूमिका के लिए छः साल के लड़के की ज़रूरत थी, जिसके लिए अखबार में विज्ञापन दिया गया और आखिरकार उन्हें अपने पड़ोस में रहने वाला लड़का सुबीर बनर्जी इस भूमिका के लिए उचित लगा। लेखक को इस बात का डर था कि समय बीतने के साथ-साथ और अपू दुर्गा की भूमिका निभाने वाले बच्चे ज़्यादा बड़े ना दिखने लगे। खुशकिस्मती से ऐसा नहीं हुआ, क्योंकि फिल्म को बनाने में ढाई साल लग गए थे। शूटिंग की शुरुआत कलकत्ता से सत्तर मील दूर पालसिट नाम के गांव में हुई थी। वहां रेल लाइन के पास काश फूलों से भरा एक मैदान था। सीन बहुत बड़ा था, जिसकी शूटिंग एक दिन में होना मुश्किल था। सात दिन बाद जब बाकी के आधे सीन की शूटिंग करने आए तो पता चला कि सारे काश फूल गायब हैं, सारे काश फूल जानवर खा गए। इसके कारण से अगले वर्ष के लिए शूटिंग को कैंसिल करना पड़ा। और इस सीन की शूटिंग में पहली बार लेखक ने तीन रेलगाड़ियों का इस्तेमाल किया। चूँकि लेखक स्वयं एक विज्ञापन कंपनी में काम करते थे, इसलिए जब उन्हें समय मिलता तो शूटिंग कर लेते थे। उनके पास पर्याप्त पैसों का ही अभाव रहता था, इसके कारण उन्हें कई परेशानियों का सामना करना पड़ा। पैसे के अभाव के कारण फिल्म में कुत्तों कुत्ते के आधे सीन चित्रित करके बीच में छोड़ दिया गया। छः महीने बाद पैसे जमा होने पर दोबारा शूटिंग शुरू की गई तो पता चला कि भूलो कुत्ता तो इस दुनिया में ही नहीं रहा। आखिर कुछ कोशिश की गई और उसी गांव में एक कुत्ता मिला जो भूलो के जैसा दिखता था। बाकी सीन की शूटिंग उसी कुत्ते के साथ की गई। फिल्म में श्रीनिवास की भूमिका निभाने वाले कलाकार की भी बीच में ही मौत हो गई। लेखक को उन्हीं के चेहरे से मिलता-जुलता एक व्यक्ति मिला जिसके साथ बाकी फिल्म को चित्राया गया या बनाया गया। पैसे की कमी के कारण बारिश का दृश्य भी चित्रित करने में काफ़ी मुश्किल आई और जिसके कारण बरसात के दिनों में शूटिंग बंद कर दी गई। आखिरकार अक्टूबर में शूटिंग शुरू की गई जब बारिश कम हो गई। शूटिंग की दृष्टि से गोपाल ग्राम की अपेक्षा बोडाल गांव अधिक अच्छा था, क्योंकि वहां का माहौल शूटिंग के अनुसार था।
गांव में शूटिंग करते समय लेखक का अनेक लोगों से परिचय हुआ जो अलग-अलग व्यक्तित्व के थे। जिस घर में फिल्म की शूटिंग चल रही थी उसका मालिक कलकत्ता में रहता था। उस घर में एक ऐसा कमरा भी था जहां बैठकर साउंड रिकॉर्डिंग का काम किया जाता था। वहीं साउंड रिकॉर्डिस्ट भूपेन बाबू का सामना एक बड़े सांप से होता है जो स्थानीय लोगों के अनुसार वास्तु सर्प था। लेखक उसे मारना चाहते थे, लेकिन लोगों के मना करने पर उन्होंने ऐसा नहीं किया। इस प्रकार फिल्म की शूटिंग पूरा होने के दौरान कई ऐसी परिस्थितियां आई जो लेखक के लिए परेशानी का कारण बनी, लेकिन इन सब के बावजूद भी लेखक ने इसकी शूटिंग ढाई साल में पूरी की और इसका परिणाम यह हुआ कि इसमें फिल्माए गए दृश्य काफ़ी अच्छी तरह चित्रित हुए और यह फिल्म लोगों को बहुत पसंद आई।